नमस्कार, प्रणाम, मैं अंशु कुमार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ green tv में और आज के हमारे इस वीडियो में। तो आज जो है वो green tv की टीम जो है वो उत्तराखंड के उधम सिंह नगर में है और यहाँ पे हमारे साथ एक युवा किसान हैं जिनसे हम जानने वाले हैं धान की खेती के बारे में। इन्होंने धान लगा रखा है और धान की बासमती किस्म लगा रखी है, तो इसके क्या फ़ायदे हैं और गेहूं काटने के बाद तुरंत धान लगाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, इसके बारे में जानेंगे। लेकिन सबसे पहले स्वागत करते हैं हमारे आज के किसान का, प्रदीप सिंह जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
नमस्कार मैम, धन्यवाद green tv का। मैम ये धान का जैसे गेहूं के का बाद में कटाई चालू लगाई चालू हो जाती है। इसमें यह फ़ायदा है, एक तो इसमें अपने खाद कम लगती है, दवाई कम लगती है, पानी का थोड़ा ज़्यादा रहता है इसमें। और जो मानसून वाला है उसमें थोड़ी बीमारी ज़्यादा है तो उसमें पैदावार भी कम है।
आप लोग देख सकते हैं मेरे चारों बगल जो है वो धान का खेत है। सर, मैं सबसे पहले जो है वो आपसे पूछना चाहूँगी, ये कौन सी वैरायटी कौन सी है किस,
मैम ये वैरायटी पन, अपने पंद्रह जीरो नौ सुपर बावन नूरी, ये वैरायटी है।
और ये आपने लगाया कब था?
मैम ये अप्रैल में। Yes ma'am.
अप्रैल में लगाया। कि अर्ली वैरायटी कह सकते हैं आप धान की, और बासमती वैरायटी है, तो ये इन्होंने लगाया है। और कितनी ज़मीन पे, कितना ज़मीन पे आपने ये खेती किया है?
मैम मैंने अपनी ज़मीन पे कम से पंद्रह एकड़ के समथिंग लगाया है।
पंद्रह एकड़।
Yes ma'am.
और ये आप लोग हर साल लगाते हैं या फिर पहली बार लगाया है?
मैम हर साल।
हर साल लगाते हैं।
जी मैम।
तो कंपैरिजन अगर हम करें, जो आपने शुरू में कहा कि कंपैरिजन, कि अगर जो हम मानसून के बाद लगाते हैं धान और जो ये अर्ली वैरायटी है, इन दोनों में क्या-क्या फ़र्क है?
मैम फ़र्क है इसका ये, एक तो कीड़े का सबसे समस्या है, उसमें थोड़ी कीड़ा ज़्यादा लगता है, इसमें थोड़ा कम लगता है मैम। और पैदावार भी इसकी ज़्यादा है, उसकी थोड़ी कम है, बरसात के चक्कर में ना।
जी।
इसमें
और मार्केट में रेट भी इसका ज़्यादा होगा उसके कंपैरिजन में
जी मैम थोड़ा है डिफरेंस, इसका थोड़ा रेट ज़्यादा है, उसका थोड़ा कम है।
रेट। और ये कितने दिन लगता है इसको तैयार होने में?
मैम ये साठ से सत्तर दिन, पचहत्तर दिन।
तो करीब जो है वो जुलाई में, अप्रैल में, जून लास्ट और जुलाई में इसकी हार्वेस्टिंग होगी।
हाँ जी, हाँ जी, जी जून में। हाँ जी मैम।
तो क्या इसकी हार्वेस्टिंग जो है वो बारिश के मौसम में भी, क्योंकि माना जा रहा है कि अगले हफ्ते से जो है वो यहाँ मानसून आ सकता है, तो बारिश के मौसम में अगर हार्वेस्टिंग होता है तो क्या नुकसान भी होता है?
हाँ। नहीं मैम नुकसान तो नहीं होगा, अब तो मशीनें ही ऐसी आ गई हैं तो फोर वाई से कट जाता है धान भी ना।
जी।
जी।
तो कौन से विधि से आपने ये धान लगाया है?
मैम
प्रॉपर जो पुराना विधि था या फिर कोई मशीन का इस्तेमाल करके धान लगाया?
नहीं मैम, पुराने विधि से लगाया है।
हाथों से लगाया हुआ है। और इसकी हार्वेस्टिंग के लिए कौन सा मशीन यूज़ करेंगे?
जी मैम, हाथों से। Ma'am combine Combine harvester.
combine. जी, और उसमें अगर मैं उत्पादन, आपने बोला पंद्रह एकड़ में आपने लगभग ये लगाया है, तो उत्पादन कितना हो जाता है पर एकड़ के हिसाब से?
जी। मैं पर एकड़ के हिसाब से वही पैंतीस के समथिंग, पैंतीस क्विंटल।
पैंतीस क्विंटल।
जी मैम।
और इसकी मार्केट में रेट जो, जो नॉर्मल धान है उससे कितना ज़्यादा होता है?
मैम नॉर्मल जैसे हम बरसात वाला उसमें तो ऐसे ही सोलह सौ सत्रह सौ, इसमें मैम छब्बीस सौ पच्चीस सौ ये रेट है मैम।
अच्छा, जनरली कहा जाता है कि जब बहुत ज़्यादा गर्मी, क्योंकि अप्रैल से जून तक बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, तो इस गर्मी में रोग कीट कम लगने की संभावनाएं होती है, तो क्या ये धान भी रोग प्रतिरोधक क्षमता इसकी ज़्यादा है, रोग कीट कम लगता है? अगर लगता है तो कौन-कौन से रोग कीट लगने की ज़्यादा संभावनाएं होती है?
मैम इसमें रोग कीट की एक तो पत्ता लपेट, एक गो वाली सुंडी।
हम्म।
मैम उससे थोड़ा उसका ये नुकसान है, जो गो वाली सुंडी है उसके नीचे जो कल्ले आते हैं वो थोड़ा सूख जाते हैं, तो एक तो इसमें ये नुकसान है।
हम्म।
और जो पत्ता लपेट है वो उसकी सुंडी होती है वो पत्ता गोल कर देती है, तो उस पत्ते सूखना चालू हो जाते हैं। इसमें खाली एक एक या दो दवाई डालते हैं। और जो मानसून वाला है उसमें मैम आठ दस स्प्रे तो हो ही जाती हैं।
खेत की तैयारी कैसे करते हैं? धान की कटाई के बाद खेत की कैसे तैयार करके ये धान लगाते हैं?
मैम एक तो हैरो लगाते हैं, फिर उसके बाद में पानी छोड़ के तो रोटावेटर से हम तैयार करते हैं मैम।
इसमें पानी की जो मात्रा है, क्योंकि बारिश के टाइम में ये ग्रो करेगा, ये पकेगा, तो पानी की मात्रा क्या ज़्यादा लगती है इस वाले धान में?
हाँ जी मैम, थोड़ी ज़्यादा।
पानी की तो मतलब यानी कि जहाँ पे पानी की अच्छी सुविधा है वहाँ के किसान ये वैरायटी लगा सकते हैं वहाँ।
हाँ जी मैम, जहाँ तो जहाँ पानी की सुविधा अच्छी है वो तो लगाने सही है, लगाना उसको तो।
जी, तो जैसे कि मैं अभी सर ने बताया आपको कि एक एकड़ में कति करीब पैंतीस क्विंटल जो है वो मुनाफा हो जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा उत्पादन है। तो यानी कि कम लागत में, लागत तो सर जो नॉर्मल धान में लगता है लागत उतना ही लगता है, लागत उतना ही लगता है, बल्कि दवाइयों का यहाँ पे मात्रा कम हो जाती है,
मैम लागत तो उतना लगता है। बिल्कुल। कम ये मात्रा कम हो जाती है। जैसे उसमें आठ से दस स्प्रे देनी पड़ती है, इसमें दो से तीन स्प्रे।
तो काफ़ी कम हो गया है, काफ़ी कम जो है वो लागत हो गया। लेकिन मुनाफे की बात करें और कीमत भी, इस धान की कीमत भी मार्केट में ज़्यादा अच्छी है उस धान से, क्योंकि वहाँ उस टाइम में बहुत सारे धान मार्केट में होता है, तो वो एम एस पी के रेट से और बासमती का रेट ऑब्वियस सी बात है वो ज़्यादा है, यानी कि हम कह सकते हैं कम लागत में आप ज़्यादा मुनाफा कमा रहे हैं।
जी मैम बिल्कुल।
तो, तो कोई संदेश आप हमारे दूसरे किसानों को देना चाहेंगे?
मैम संदेश तो यही है, अब तो ये धान तो मैम बढ़िया लगा हमें।
हाँ।
हमें पहले तो नहीं लगाते थे, चार पाँच साल से लगाना चालू किया है, तो इसमें थोड़ा फ़ायदा भी है।
हम्म।
उसमें कीटनाशक मैम बहुत ज़्यादा लगता है, इसी चक्कर में मैं ये दूसरे किसानों को भी कहना चाहता हूँ कि यही वैरायटी लगाएं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर हमसे जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी देने के लिए।
धन्यवाद मैम।
तो अगेती किस्म कह सकते हैं हम, बासमती किस्म है जो कि गेहूं की कटाई के तुरंत बाद खेत तैयार करके इन्होंने ये लगाया है और काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है। तो आप भी चाहें, अगर आपके यहाँ पे मार्केटिंग की अच्छी सुविधा हो और खेत आपका अच्छा है, पानी की अच्छी सुविधा है, तो आप कम लागत में ज़्यादा मुनाफा कर सकते हैं और अगेती धान की खेती करके आप जो है वो दूसरे किसानों के लिए भी मिसाल बन सकते हैं। तो फ़िलहाल अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप भी धान की खेती करते हैं या कुछ ऐसी खेती करते हैं जिसके बारे में आपको लगता है कि आप दूसरे किसानों को मोटिवेट कर सकते हैं, तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे अपना डिटेल भेज सकते हैं। हमारी टीम आपके खेत पे आके आपके बारे में जो है वो दूसरे किसानों को बताएंगे। और अगर आप कोई फीडबैक देना चाहेंगे तो आप कमेंट में अपना सजेशन, अपना फीडबैक आप सुझाव दे सकते हैं। तो अगर अभी तक आपने green tv का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन भी प्रेस कर ले। साथ ही में green tv के फेसबुक पेज को लाइक व फॉलो करके इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए green tv. नमस्ते।
देखिए green tv यूट्यूब पर भी, बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।